Hello guys, welcome back to new video. Friends, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला, अगर आपके भी tecno phone में keep stopping का मैसेज शो कर रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं इस प्रॉब्लम को फिक्स करने वाला हूँ और आपको भी बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन में इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हो। गाइस, क्या हो रहा है कि आप किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो आप एप्लीकेशन से बाहर हो जाते हो और वहाँ पर आपको मैसेज शो होता है keep stopping. तो keep stopping का जो ऑप्शन आ रहा है, जो मैसेज आ रहा है हमें और एप्लीकेशन से हम बाहर हो जा रहे हैं, उसको किस तरह से हम फिक्स करेंगे और जो हमारा एप्लीकेशन है उसे हम यूज़ कर सकते हैं, तो मैं आपको बताऊंगा अभी किस तरह से आपको करना है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है। तो गाइस, यहाँ पर आपको जो प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है, आपको सारे एप्लीकेशन में देखने को मिल सकता है या फिर किसी किसी एप्लीकेशन में देखने के लिए मिल सकता है, जैसे कि व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया या फिर कोई भी एप्लीकेशन हो गया जिसमें आपको इस तरह का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। गूगल एप्लीकेशन हो सकता है आपका, जिसमें आपको इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं। तो आपको जो एप्लीकेशन में आ रहा है उस एप्लीकेशन को आपको याद रखना है कि आपका कौन सा एप्लीकेशन में प्रॉब्लम आ रहा है। उसके बाद आपको सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है, आपके फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है आपको और यहाँ पर आ जाएंगे, आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। इस तरह से मेरे फ़ोन में ऐप्स एंड नोटिफिकेशन शो कर रहा है। आपके जो फ़ोन होगा उसमें आपको ऐप्स लिस्ट या फिर ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आपको शो कर सकता है। तो वहाँ पर आपको देख लेना है आपको किस तरह से शो करता है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पर इंटर कर जाएंगे, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको। यहाँ पर सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा या फिर आपको ऐप लिस्ट करके भी ऑप्शन मिल सकते हैं। आपको चेक कर लेना है और क्लिक कर देना है। इस तरह से क्लिक करेंगे, अभी जो इतने भी आपके फ़ोन में ऐप्स होंगे यहाँ पर शो कर जाएंगे। अभी मेरे फ़ोन में ऊपर की तरफ सर्च का आइकन नहीं है, इसलिए मुझे यहाँ पर मैनुअली सर्च करना होगा कि कहाँ पर हमारे फ़ोन में एप्लीकेशन दिया गया है जिसमें मुझे इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। आपके फ़ोन में अगर सर्च बार है तो आप सर्च कर लीजिए जिस जिस भी एप्लीकेशन में आपको इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है keep stopping का, तो उस एप्लीकेशन को आपको यहाँ से सर्च कर लेना। तो जिस चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो मेरे फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है वो यहाँ पर फेसबुक में आ रही है, फेसबुक लाइट में। तो यहाँ पर फेसबुक लाइट दिख रहा है, यहाँ पर मुझे क्लिक करना है। आप उस एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे जिस पर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर हम लाइट पर क्लिक कर देते हैं। इस तरह से हम यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो स्टोरेज का एक ऑप्शन मिल जाता है, स्टोरेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको। उस एप्ली सॉरी आपको उस एप्लीकेशन के साथ करना है जिसमें आपको इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन शो कर जाता है। क्लियर स्टोरेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो भी लॉक होगा, पैटर्न लॉक होगा, यहाँ पर यूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर क्लियर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको कर देना है। तो जो मेरा फ़ोन था यहाँ पर, इसमें मैंने फेसबुक में किया। आप किसी भी एप्लीकेशन में आ रहा है तो कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मैसेंजर्स का ऑप्शन आ रहा है, मैसेंजर्स पर क्लिक करेंगे, स्टोरेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से भी क्लियर स्टोरेज के करके आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको कर लेना है जितने भी एप्लीकेशन में इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है। तो इतना करना है आपको। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप क्या करना है, आपको यहीं पर ऑल ऐप्स वाले ऑप्शन में आ जाना है यहीं पर, और ऊपर की तरफ थ्री डॉट मिलेंगे, यहाँ पर क्लिक करना है आपको और शो सिस्टम का ऑप्शन आपको शो कर जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपका जो भी सिस्टम का एप्लीकेशन है यहाँ पर शो कर जाएगा। किसी किसी फ़ोन में क्या होता है कि आपको इस तरह से नहीं करना होता, डायरेक्टली यहाँ पर फ़ोन का जो आपने डाउनलोड किया वो भी और सिस्टम का सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर शो कर जाता है, तो आपको इस तरह से नहीं करना होगा। लेकिन जिसके फ़ोन में भी शो नहीं कर रहा है उसको आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके सिस्टम वाले एप्लीकेशन को भी शो कर लेना है। और यहाँ पर अभी आपको एक एप्लीकेशन सर्च करना है जिसका नाम होगा एंड्रॉयड सिस्टम। एंड्रॉयड सिस्टम करके एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। एंड्रॉयड सिस्टम वाले एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन शो कर जाएगा, यहाँ पर भी आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लियर कैच करके ऑप्शन मिलेगा, क्लियर कैच वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और क्लियर डाटा वाले स्टोरेज वाले ऑप्शन पर भी आपको क्लिक करना होगा, क्लियर स्टोरेज वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करके आपको क्लीन कर लेना है। लेकिन यहाँ पर मेरा पहले से ही हो रखा है तो यहाँ से मैं बैक कर देता हूँ। इतना आपको अपने फ़ोन में कर लेना है, इतना करेंगे बहुत सारा जो आपका प्रॉब्लम होगा फिक्स हो जाएगा बहुत सारे एप्लीकेशन का। बट इतना करने के बाद भी अगर आपके फ़ोन में ठीक नहीं हो रहा है तो आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, यहाँ पर आपको एक प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करेंगे इस तरह से आपको यहाँ पर प्रोफाइल का आइकन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, अभी आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर अपडेट अवेलेबल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, जितने भी एप्लीकेशन आपको सिस्टम से शो हो रहे हैं, एप्लीकेशन में जितने भी अपडेट आए हुए हैं सिस्टम से, लाइक यहाँ पर करियर सर्विसेज वाले ऑप्शन आया हुआ है तो यहाँ से आपको इसको अपडेट कर लेना है। डिजिटल वेलबींग इस तरह से आ रहा है तो इसे अपडेट कर लेना है। आपके फ़ोन में जितने भी डिजी सॉरी यहाँ पर सिस्टम का एप्लीकेशन का अपडेट होगा उन सबको आपको अपडेट कर लेना है। लाइक यहाँ पर करियर सर्विसेज मैं अपडेट कर लेता हूँ और जितने भी सिस्टम का एप्लीकेशन अपडेट करना है। और इन सबको अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में जिस भी एप्लीकेशन में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है keep stopping का, आपको उस एप्लीकेशन को यहाँ पर सर्च करना है कि उसका अपडेट आया हुआ है या फिर नहीं, और उस एप्लीकेशन को आपको यहाँ से अपडेट कर लेना है। उस एप्लीकेशन को जैसे कि मान लीजिए मेरा यहाँ पर फेसबुक का प्रॉब्लम, यहाँ पर मुझे एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना होगा। जैसे कि अभी मेरे फ़ोन में अपडेट अवेलेबल है, इस तरह से आप देख सकते हो फेसबुक का यहाँ पर अपडेट आया हुआ है, तो यहाँ से हम अपडेट पर क्लिक कर देते हैं। अपडेट क्लिक कर देंगे, यहाँ पर जो हमारा एप्लीकेशन है अपडेट होने लगा है। इस तरह से हम कर लेंगे अपने फ़ोन में अपडेट, और अपडेट जैसे ही हम कर लेंगे जो हमारा प्रॉब्लम था यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। अभी भी फिक्स नहीं हो रहा है तो आप एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हो या फिर रीसेट कर सकते हो अपने फ़ोन को। इस तरह से आप कर लेंगे, आपका फ़ोन का जो प्रॉब्लम था यहाँ पर डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो।